अमस्ते आज हम सोर्से से 읽 यादि ऊर्जा के पढ़े के हां हर कद्य ओर्जा जाई होती इंसानों कि उर्जा अजिन को पिशैनिक के लिए उर्जा के लिए हम कही तरह की इंधनों का प्रयोग करते हैं और बिज्ली बनाने और क्योंकि यह हमारे जीवन के इतने जरुरी भाग है कि प्रणा कवस्यप अब हम जानते हैं कि ऊर्जा का अच्छा स्रोथ किसे कहा ज़ता है जो प्रती एकांथ द्रफ्यमान अधिक से अधिक काले ते नहीं अधिक से अधिक ऊर्जा दे तीसरी बात अच्छे स्रोथों को जमा करके रखने और इधर से उधर ले जाने में भी सनल्सा होनी चाहिए और सुखसर्द आवशक यह है कि यह स्रोथ सस्ते हों यह इनका प्रयोग हर तरह के मनुश्यों को करना है तो दाम का ध्यान देरा बहुत ही आवशक इस चित्र में द इसके बारे में आप पुराने पाथ्फों में पढ़ चूके हैं इस त़िक भावे को जूड़ा वाए है जिसके बारे में और पहले पाढ़ चूके है जेनरेटर में नधर इस साफ्ट घूमने लगता है वर इस ही शांट के घूमने केoder बिजली बनती है जिससे मंक्य चलते है और अजने चीज़े भी चलती है अब हम जाने के फॉजल स्थित गर्मी और उच्च दबाव के कारण यहां इंधन में तक्रीफ हो जाते हैं और इसी कारण से कि इनका बंडार सीमित है जिवाश्मी इंदर की कुछ उधारन है कोईला पेट्रोलियम और प्राकर इंगा गाड़ियां चलाने और बिजली बनाने जैसे कार्यों में किया जाता है इस चित्र में दिखाया गए कि भारत पे इस तरह से उर्जा सुर्टों का उप्योग के जा स उसके बाद आता है जल का उप्योग और फिर परवान उर्जा और फिर पावन उर्जा इस चित्र में हम देख सकते हैं कि कि सरा से बिजली बनती है जब किसी तर्वाइन पर भाप छोड़ा जाता है तो डाइनामों के अंदर स्थेट शार्ट गूमने लगता है और शार्ट पर गूमने से बिजली बनती है इसी प्रक्रिया का प्रयोग है जाता है तापिया विद्युत्सा ज्यांत्र यानि थार्वार पावत प्रांटों जिवाश मीं इंदरों को जला कर बहुत उश्मा निकलती है इस उश्मा के द्वारा पानी के भाप बराया जाता है और यही क्वुब अधानों के शा और गुभागा विजली बनाता है को व लाने ले जाने के जगा विजली का परिवहां जाता सकता है के में इस तरह का विद्युमा की यहां इंदन सीमित यानि कभी यह कभी ना वहत दुआ निकलता है और यही दुआ आसपास के परिवर्तर में प्रदूशन सबादा है अब पढ़ेंगे जल विद्युत सहीं अंत्र यानि हाइट्रो पार प्लांट के बाल थर्मा पार प्लांट में उसी भाव का प्रयुकिया जाता है नदियों पे बाद बनाकर पानी को रोखा जाता है हम जानते हैं कि पानी सदा नीचे स्थर से नीचे स्थर पर जाता है तो जब पानी को ऊपर से छोड़ा जाता है तो वहाँ एक टर्बाइन से पास करता है यहाँ पानी इस टर्बाइन को घुमाता है जिससे बिजली बनती है बारत के कुछ विख्यात बांग है नर्मादा यहां बिजली बनाने का काफी अच्छा तरीका है और इसका प्रयोग हमारे देश में भी कई जगा किया जा रहा है इसमें बस एक ही थी सही कि पहाड के बीच एक तेज भेती नदी खोजनी है और जो नोग विस्थापित होते हैं इसके आतर इसे कम से कम रखना होता है बायो मास एक ऐसी उर्जाव सुरोत है जिसका उप्योग हमारे गाउं में कई तरह से जह सकते हैं लकड़ी को कम ऑक्सीजन में जलाने फिर चारकोल बनता है जो काफी बढ़िया इंदन हो ठीको जीतना गोबर पसल के कटेवे अवशिष्ट वेकार सबजीयों को अकर कम ऑक्स इसके प्रयोग से प्रयोग से फेकने वाली चीजों का द्वारा इनर माया जा सकता है और साथी साथ नीचे बच जाता है उसका प्रयोग हम कर सकते हैं खेतों में खाद के रूप में तो यहां एक ऐसा उर्जस्त होते हैं इसका उप्योग हमारी गाउं में बहुत बढ़िया से हो सकता है और कई गाउं में ऐसा हो भी रहे अब बाग करते पवन उर्जा के पड़े पवन चक्कियों की मदद से साधियों से हवा की गती जोड़ रही है तो कुउंओं से पानी निकालाता जाता है आज पवन चक्कियों को डाइनेमों से जोड़ दिया जाता है पर इसे बिजली बनाई जा सकती है बारत सब्सक्राइब अर्जा कन्यकुमारी में बनाई जाती है अगो बनाने के लिए कुछ ऐसे पंखों का उप्यों किया जाता है एक पंखा इतनी उर्जा नहीं बना सकता जिसे घरों में लाइट दी जा सके तो इसलिए कई ऐसे पंखों को एक साथ करके रखता पड़ता है अब हम उर्जा की अब पारंपरिक्स क्रोतों के बारे बते हैं वह सबसे पहले आता है सौर प्रिश्वी के तरफ जो गर्मी भेशता है तो एक उधारन है सौर कूकर जिसका उप्योग कई काम में किया जाता है हम जानते कि काला रंग सबसे ज्यादा धूप अपने अंदर सोबता है तो एक डब्बे को हम पूरे तरह से काले रंग से पेंट कर देते हैं और एक सीसा लगा देते हैं अगर डब्बे में हम कोई भी खाने वाला पदा जैसे चावल अगर रखते हैं तो धूप से आने वा सौर सेल्ट जो मुख्यता सीलीकन से बनते हैं इनका दौर सौर उद्जयाज़ बिजली बनाएं जाते हैं कई सौर पैनल कुछ इस प्रकाड दिखते हैं इसमें हर एक-एक टुपड़ा एक सौर सेलल में कुछ प्रक्रियाएं होती हैं ज्दूप की उड़ जा लेते ही उसे बिजली में परिवर्चित कर दोते हैं। शौट सेलों का प्रयोग कई डिजिटल वोचों में आजके कह जता हैं। और क्याल्कुलेटर में तो इसका प्रयोग कई साथों से किया जा रहा है। अब हम समुद्र की उरजा के बारे में जानेंगे जो एक और अपारंपरीक उरजा सोथा। एक उधारन ज्वारिये उरजा समुद्र के स्तर को अगर हम देखते हैं। तो यह मत्यर जो कम ज़्यादा होती रहती है। इसे ज्वार भठाका। समुद्र के किनारे किसी संकीन शेत्र बाद बनाका तो उसमें तर्बाइन लगा को प्योग किया दसकते हैं तो जब समुद्र किनारे हाई टाइड होगा तो सारा पानी बाहर से अंदर तरफ आएगा इससे तर्बाइन भूने लगएगा और बिजली बनेगी जब लो टाइड होगा सारा पानी किनारे से समुद्र तरफ जाएगा जिससे और टार्बाइन भूनेगा और बिजली बनेगी इसका सबसे पहले प्रयोग फ्रांस में किया गया था और गुजरात के गल्फ और कच्छ में इस पर काम किया जा रहा है तरन उर्जा भी उर्जा है जिसका प्रयोग कर सकते हैं समुद्र में जो तेज लहरे भूते हैं उनसे उर्जा प्राकर की जा सब。」 इसके लिए कई यंत्र भी बनाएं गये हैं पर नंतु इसका प्रयोग अभी कापी जोर सोरशिर नहीं हो रहा है गुतापिय उर्जा में उर्जा कई गोद प्रास्टोर वो व्यज्ञानिक परिवर्तनों के कारण कई बार प्रिथ्वी के गर्व में गलेवे पत्तर उपार आ जाते हैं या भूमिगत पानी को गर्म कर उसे भाफ बना देते हैं इसकी उप्योग से तरपाइन चलाए जासे या भाफ हमें कई गर्म पानी के कुंड़ों में देखी जा सकती है जो भारा से कई जगा मिलते हैं इस उर्जा का प्रयोग न्यूजीलेंड और अमेरिका में कई जगा किय अब हम बात करेंगे परमाणू उर्जा के तर तो आजकल वाद विवाद का एक बहुत ही बढ़ा चर्चा है परमाणू विखंड़ा में भारी परमाणू जैसे यूरेनियम प्लूटोनियम प्कम उर्जा वाले लिट्रॉनों की बहुच्वार की जाते हैं इससे खालके पर शक्रमाणू बनते हैं और इस प्रतिक्रिया में बहुत उर्जा निकलती है यह उर्जा गहार को जलाने से निकलने वाली उर्जा से एक करोड गुना जाता है। इस प्रतिक्रीय से पाली भाब बनाया जा सकते हैं जिसके द्वर्ण टर्बाइन घुमाया जा सकते हैं। परमानु उर्जा के अप्षिष्ट को ठीक से फेकना जरूरी हो जाता है और प्रयोकर्दस में भी इने ठीक से रखना बहुत जरूरी हो जाता है। इसी कारण परमानु उर्जा के पावर प्लांटों में सेफ्टी पद्धो ध्यान दिया जाता है। ध्यान दिया जाता है कि सभी नियम माने जा रहे हैं और कहीं भी किसी हानिकारक कण बहाने निकले किसी कारण से इस उर्जा को पैदा करना बहुत ही महंगा पड़ जाता है और जिसके कारण कई लोग इसके उपर वाद दिवाद करते हैं यह भी जाना जरूरी एक परमाणू उर्जा वहीं उर्जा है जिसके द्वारा कहीं तरह के बॉम बनाए जा सकते हैं परन्तु अगर इस विज्ञान का प्रयोग अगर उर्जा बनाने भी की जाए तो इस पर सवाल उठाना सही नहीं है दन्यवाद इसी के साथ हमारा उर्जा के स्रोतों वाला सफर खाता हुआ आपसे अनुरोथ है कि आप इन स्रोतों के बारे में सोचे और धान देखी यही वह स्रोत है जो आपके दीवन में इतनी खोशिय लाने के ठाकत रख सकते हैं यही है जो आप बिजली देती हैं जिसस हम पंख्य चला सकते हैं लाइट जला सकते हैं कंपूटर जला सकते हैं कई चीज़े जान सकते हैं तो आपको सदा ध्यान अगना चाहेगी कभी बिजली बर्बाद ना रख धन्यवाद